हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में CareerBhai में। दोस्तों आज यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि परसिस्टेंट कंपनी के अंदर अगर आपको job पाना है तो उसके लिए ऑब्वियसली एक ऑनलाइन टेस्ट आपको देनी होती है। तो उस टेस्ट के अंदर कितने राउंड होते हैं, कौन से राउंड में कौन से टॉपिक के ऊपर सवाल आएंगे, कितने सवाल आएंगे और साथ ही साथ उन्हें सॉल्व करने के लिए आपको कितना समय दिया जाएगा, इस सभी के बारे में आज हम दोस्तों बात करने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का है, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए नए वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो टेस्ट होती है इसके अंदर टोटल तीन राउंड होते हैं। पहला राउंड है ऑब्जेक्टिव राउंड, दूसरा राउंड है सब्जेक्टिव राउंड और तीसरा राउंड है कोडिंग राउंड। लेकिन इन राउंड्स के अंदर अपने अपने खुद के सेक्शंस भी बने हुए हैं। तो पहले राउंड में कौन से सेक्शन है? पहले राउंड में है कंप्यूटर साइंस, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन और लॉजिकल एबिलिटी। ये हो गया पहले राउंड के तीन सेक्शन। अब दूसरा राउंड, दूसरे राउंड में जो है वो एक ही सेक्शन है, वो है ऑटोमाटा कोडिंग। लेकिन ये ऑटोमाटा फिक्स के साथ आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहिए, ऑटोमाटा कोडिंग प्रिसाइजली वहाँ पर लिखा हुआ है। ये हो गया दूसरा राउंड। तीसरे राउंड में भी एक ही सेक्शन है, वो है एडवांस कोडिंग क्वेश्चन। अब ये जो एडवांस कोडिंग क्वेश्चन है वो उन बच्चों के लिए ही वहाँ पर लागू होता है जो कि हायर पैकेज के लिए वहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं या ट्राई कर रहे हैं। तो ये ऐसे तीन राउंड है जिसके अंदर ये सारे सब सेक्शंस हैं। तो दोस्तों पहला जो राउंड है वो है ऑब्जेक्टिव राउंड आपका, जिसके अंदर आपको 38 से बावन सवाल जो है वो पूछे जाएंगे। इसके लिए आपको 50 मिनट का समय दिया जाएगा। डिफ़िकल्टी लेवल इसकी जो है वो मीडियम से लेकर के हाई के बीच में रहने वाली है। दूसरा जो सब्जेक्टिव राउंड आएगा जिसके अंदर कोडिंग से रिलेटेड सवाल आएंगे, इसके अंदर आपको एक से दो ही सवाल पूछे जाएंगे, लेकिन इसको आपको सॉल्व करने के लिए पूरे 45 मिनट का समय दिया जाएगा और इसकी डिफ़िकल्टी लेवल लेकिन हाई ही रहने वाली है। फिर आता है दोस्तों एडवांस कोडिंग राउंड। तो जाहिर सी बात है कि ये कोडिंग राउंड पहले वाले कोडिंग राउंड से और ज़्यादा हायर लेवल का होगा, तो डिफ़िकल्टी लेवल हाई है, ये तो पहले ही पता चल गया। इसके अंदर एक से दो सवाल हो सकते हैं और इसको सॉल्व करने के लिए आपको जो है वो 60 मिनट का समय दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम पर्टिकुलर जो सब सेक्शंस हैं उसके हिसाब से भी उन्होंने जो है वो टाइम लिमिट सेट करके रखी है। ऐसा नहीं है कि इस राउंड के लिए मैंने आपको दे दिए 30 मिनट, तो इस राउंड के सारे सब सेक्शन को आपको 30 मिनट के अंदर सॉल्व करना है। कैसे भी कीजिए, कोई एक सेक्शन पहले कीजिए, दूसरा सेक्शन बाद में कीजिए, बस 30 मिनट में ख़त्म कीजिए, ऐसा यहाँ पर नहीं होता है। पर सब सेक्शन भी उन्होंने टाइम लिमिट सेट करके रखी है। तो इसके अंदर जो ऑब्जेक्टिव राउंड होता है पहला, इसके अंदर का पहला सब सेक्शन कंप्यूटर साइंस, इसके लिए 20 सवाल आएंगे, 20 मिनट का समय दिया जाएगा और हाई इसका जो है वो डिफ़िकल्टी लेवल रहेगा। इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन 15 मिनट का समय दिया जाएगा और 12 से 14 सवाल यहाँ पर पूछे जाएंगे, डिफ़िकल्टी लेवल हाई होगी। लॉजिकल एबिलिटी, इसके लिए 15 मिनट का समय दिया जाएगा, 12 से 14 सवाल पूछे जाएंगे और इसकी डिफ़िकल्टी लेवल मीडियम से लेकर के हाई के बीच में हो सकती है। इसके बाद दोस्तों राउंड आता है आपका सब्जेक्टिव का, जिसके अंदर मैंने जैसे कहा कि ऑटोमेटा कोडिंग से रिलेटेड सवाल आएंगे, 45 मिनट का समय, 1 से 2 सवाल आएंगे, डिफ़िकल्टी लेवल हाई रहेगी। इसके बाद आएगा एडवांस कोडिंग राउंड, जिसके अंदर जो है वो आपको कोडिंग में ही और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सवाल पूछे जाएंगे, 1 से 2 सवाल इसमें आ सकते हैं और हाई लेवल की यहाँ पर डिफ़िकल्टी लेवल होगी। तो ऑब्जेक्टिव राउंड में से लॉजिकल एबिलिटी वाला जो सबसेक्शन है इसके अंदर भी उन्होंने 3 और सबसेक्शंस कर रखे हैं। तो लॉजिकल के अंदर डिडक्टिव रीजनिंग में data arrangements, seating arrangements, blood relations, syllogism, coding, decoding, directions and distance, odd man out और मैथमेटिकल ऑर्डर ये आता है। इसके बाद का जो और एक सबसेक्शन है वो है indicative reasoning, coding and number series recognition, analogy and classification recognition, logical word sequence और इन्फर्ड मीनिंग। ये एक पूरा सेक्शन होता है, इसके अंदर ये सारे जो मैंने बताए ये टॉपिक्स को कवर किया जाता है। इसके बाद आता है अब्डक्टिव रीजनिंग, इसके अंदर data sufficiency, statement and conclusion और सिलेक्शन डिसीजन टेबल, ये सारे सब्जेक्ट को कवर किया जाता है। इसके बाद दोस्तों जो इंग्लिश वाला सेक्शन आपको आता है सब सेक्शन, उसके अंदर वर्बल एबिलिटी में synonyms, antonyms, jumbled sentence, sentence formation, inferential and literal comprehension, contextual vocabulary, comprehension and ordering, इसके अलावा error identification, sentence improvement and construction, subject verb agreement, tenses and articles, preposition and conjunctions, speech and voices, इन सभी का यहाँ पर जो है वो इंक्लूजन होने वाला है। अब यहाँ पर ऑटोमेटा कोडिंग वाला जो सेक्शन आता है जो कि एक सब्जेक्टिव राउंड होता है, इसके अंदर आपको जो है वो 1 से 2 क्वेश्चन कोड के बारे में पूछे जाएंगे और आपकी जो प्रेफर्ड कोडिंग लैंग्वेज है उसके अंदर आपको उसका जो है वो आंसर लिखना पड़ेगा। तो कोडिंग लैंग्वेज आप आपके हिसाब से चूज़ कर सकते हैं, C, C plus plus, Java, Python जो भी है। तो जो भी आपकी कोडिंग लैंग्वेज चूजन है उसके अंदर आपको जवाब लिख देना है। और एडवांस कोडिंग जो है उसके अंदर लगभग सेम ही रहता है, बस कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है। बाकी आप आपके प्रेफर्ड लैंग्वेज में ही उसका जवाब दे सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये सेक्शन जो है वो वहाँ पर ऑप्शनल भी होता है, अगर आपको हायर लेवल के लिए ही वहाँ पर अप्लाई करना है तो ही आपको इसको अपेयर करने की ज़रूरत है। अगर आप फ्रेशर हैं और बेसिक लेवल के ही पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो फिर ये सेक्शन जो है वो सॉल्व करने की या इसको अटेम्प्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके का जो है वो एक एग्जामिनेशन या syllabus पैटर्न रहता है परसिस्टेंट के अंदर, अगर आपको परसिस्टेंट के अंदर काम करना है तो। तो दोस्तों अगर आप ये चाहते हैं कि इसकी एक पूरी ए टू जेड प्रोसेस आपको मालूम हो कि ये ऑनलाइन टेस्ट के बारे में तो आपको पता चल गया, लेकिन इसके अलावा कौन से कौन से राउंड होते हैं और उनके अंदर क्या-क्या होता है, ये अगर आपको जाना है तो उसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बना करके रखा है। आप ऊपर आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं या नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक छोड़ दूंगा, आप उसको भी देख सकते हैं, जिसके अंदर मैंने ए टू जेड सारी की सारी प्रोसेस जो है वो आपको बता दी है कि कौन से कौन से सेक्शन से या कौन से कौन से राउंड से एक कैंडिडेट को गुजरना पड़ता है अगर आपको परसिस्टेंट में job पानी है तो। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा।